So good morning friends, welcome to my channel EDWARD'S WING. And आज हम बात करेंगे जो JKPSC की तरफ से आपको पता है कुछ दिन पहले Annexure A B C and D करके जो है कुछ कैंडिडेट्स जो हैं जिनको, जिनकी डेफिशिएंसी भी निकली थी Annexure A and B में एंड सी एंड डी में जो है काफ़ी बच्चों को रिजेक्ट भी किया गया था, जिनको ये कहा गया था कि अपीलेट ट्राइब्यूनल में आप अप्लाई कर सकते हैं एंड उसके बाद अपीलेट ट्राइब्यूनल जो है बेस्ड ऑन प्रूफ जो है, जो भी आप प्रूफ देंगे उसके ऊपर जो है अपना फैसला लेकर बताएगा कि इन कैंडिडेट्स को रिजेक्ट किया गया है या नहीं। लेकिन जो Annexure A and B में थे जिनकी करेक्टर सर्टिफिकेट या ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट या आपके रिजर्वेशन सर्टिफिकेट की जो कमी थी उनको भी मौका दिया गया था। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स थे, उनमें से काफ़ी बच्चों की जो है डेफिशिएंसी जो है वो क्लियर हो गई है, लेकिन लगभग लगभग अभी 200 बच्चे थे जिनकी डेफिशिएंसी जो है क्लियर नहीं हुई है। आपको पता है कि डेट जो है फाइनल दी गई थी JKPSC की तरफ से वो ख़त्म हो गई है और अब ख़त्म होने के बाद जो है उन कैंडिडेट्स को जिनकी डेफिशिएंसी क्लियर नहीं हुई है, यानी जिन्होंने डेफिशिएंसी अपनी नहीं दी है वहाँ जाकर, उन बच्चों को फाइनली रिजेक्ट कर दिया गया है बिना कोई सेकंड चांस दिए। ठीक है, आइए देखते हैं इस लिस्ट में कौन-कौन से बच्चे हैं जिनको रिजेक्ट किया गया है। यहाँ पर पूरा लिखा गया है कि कमीशन ने जो है आपको पता है कि एक नोटिफिकेशन निकाला था जिसमें Annexure A and B में डेफिशिएंसी क्लियर करने के लिए जो है ये कहा गया था। Annexure A में लगभग 472 बच्चे थे और Annexure B जो था उसमें लगभग 143 बच्चे थे कुल मिलाकर जिनकी डेफिशिएंसी थी। ठीक है, अब कहता है कि जो आपको डेट दी गई थी उस डेट पर ये पाया गया कि डेट ख़त्म होने के बाद भी इन 472 में से लगभग 172 बच्चे ऐसे थे Annexure A के जो कि अपनी डेफिशिएंसी जो है उसको क्लियर नहीं कर पाए और Annexure B के 143 बच्चों में से लगभग 19 बच्चे अभी भी ऐसे रह गए हैं जिनको कि, जिन्होंने अपनी डेफिशिएंसी जो है वो क्लियर नहीं की है। तो अब बिना उनको सेकंड चांस दिए जो है बिल्कुल उनकी जो है कैंडिडेचर जो है उनका उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। और ये कहा गया है कि अगर वो चाहते हैं कि अभी भी कुछ हो सके तो अपीलेट ट्राइब्यूनल जो है उसमें जाकर वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो है फ़िलहाल के लिए उनको रिजेक्ट कर दिया गया है। अब अपीलेट ट्राइब्यूनल अगर कोई डिसीजन लेता है तो तब जाकर उनको एंट्री मिल सकती है, अदरवाइज़ पीएससी की तरफ से जो है वो इनको रिजेक्ट कर दिया गया है। ये Annexure A के बच्चे हैं जिनको रिजेक्ट किया गया है। अगर आप देख सकते हैं लगभग 172 बच्चे जो हैं इनको कैरेक्टर सर्टिफिकेट जैसी छोटी चीज़ जो है ये भी ये लोग सब सबमिट नहीं कर पा करवा पाए। पता नहीं इतने लोग ढीले कैसे होते हैं, समझ नहीं मुझे आती, क्योंकि करेक्टर सर्टिफिकेट तो आप दे ही सकते हो। हाँ, Annexure E, Annexure B जो है उसमें ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो है वो होता है कि वक्त पर नहीं बन पाता, उसमें वक्त लग जाता है, तो उनका थोड़ा जायज़ लगता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है, date of birth certificate, degree certificate या मार्कशीट सर्टिफिकेट, इनकी वजह से जो है बच्चों को रिजेक्ट किया गया है। तो ये तो थोड़ा बच्चों को भी होना चाहिए था। कैरेक्टर सर्टिफिकेट की वजह से खासकर जो बच्चे जिनको निकाला गया है, मुझे बड़ी हैरानी होती है कि इन बच्चों ने जो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट जो है जमा क्यों नहीं करवाया। ठीक है, तो चलिए बहरहाल कुछ लोग होते हैं वैसे जिनको पता भी नहीं होता कि नोटिफिकेशन जो है ऐसा आउट हुआ है। तो इन बच्चों के लिए फिर से मैं कहूँगा कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जो बेचारे जिन बच्चों को नहीं पता चल पाया है कि ऐसा नोटिफिकेशन कोई आया था, अभी भी शायद उनके पास मौका होगा कि अपीलेट ट्राइब्यूनल के पास जो है वो जाकर जो है अपनी डेफिशिएंसी को क्लियर कर सके। अदरवाइज़ होते हैं कुछ बच्चे जिनके पास सच में सोर्स नहीं होता, जिनको पता ही नहीं चल पाता। और एनेक्जर बी जो है यहाँ पर ई डबल एस सर्टिफिकेट जिनके पास नहीं था, ये उनसे मांगा गया था, ये बच्चे भी जमा नहीं करवा पाए हैं। लगभग नाइनटीन बच्चे ऐसे हैं ये जमा नहीं करवा पाए हैं। तो इनका भी तो इनको आखिर में ये इन्फॉर्म किया गया है कि ये जो एक सौ बहत्तर बच्चे Annexure A और एनेक्जर उन्नीस जो हैं बी बी एनेक्जर बी के उन्नीस बच्चे जो हैं इनको जो है रिजेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। केसेस क्या बताए गए हैं वो आपको उसी नोटिफिकेशन में बता दिए गए, ठीक है। हालांकि कहता है कि ये फ्री हैं कि अपील जो है अपीलेट ट्राइब्यूनल में जो है वो कर सकते हैं। इनको डेट दी गई है अब बाईस फरवरी, ठीक है। तो बाईस फरवरी तक जो है इनको अपीलेट ट्राइब्यूनल में अप्लाई करने की जो है डेट दी गई है, यानी चार पाँच दिन अभी भी इनके पास हैं। तो प्लीज़ जिन बच्चों का भी नाम इस लिस्ट में है आप प्लीज़ जाइए, ठीक है। आ, कोई भी रीज़न दीजिए, अगर ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं बना तो आप जाकर वहाँ पर रीज़न बता सकते हैं। इन प्रोसेस सर्टिफिकेट जो आप दे सकते हैं। तहसीलदार अगर आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट अगर इन प्रोसेस में है तो वो आपको इन प्रोसेस सर्टिफिकेट तो दे ही सकता है। तो इन प्रोसेस सर्टिफिकेट भी अगर आप देंगे तो शायद आपकी बात सुन ली जाए। बाकी character certificate and date of birth certificate देने में मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। ज़रूर दीजिए, आपको अगर मेंस में बैठने का मौका दिया गया है तो ज़रूर इस मौके का फ़ायदा उठाइए, इसे ऐसे तो मत जाने दीजिए, ठीक है। बाकी जिन बच्चों ने जो है अपीलेट ट्राइब्यूनल में जो है अप्लाई कर करा हुआ था, एनेक्जर सी के बच्चे थे, एनेक्जर डी के बच्चे थे, तो उनको अभी वेट करना पड़ेगा क्योंकि अभी तक अपीलेट ट्राइब्यूनल ने डिसाइड नहीं किया है। तो जब भी अपीलेट ट्राइब्यूनल डिसाइड करेगा तो उसकी अलग से जो है एक नोटिफिकेशन JKPSC के साइट पर आ जाएगी और वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि कौन-कौन से बच्चे जो हैं जिनको एनेक्जर सी एंड डी में से जो है अब अंदर लिया जाएगा, कौन से बच्चे जो हैं जिनको वहाँ से भी रिजेक्ट जो है किया जाएगा, उसके लिए अलग नोटिफिकेशन आएगा। तब तक वेट कीजिए। एंड बाकी जिनकी डेफिशिएंसी अभी भी क्लियर नहीं हुई है, जो अभी इस दो सौ बच्चों की लिस्ट में हैं, तो प्लीज़ जल्दी से पीएससी ऑफिस में जाइए, अपीलेट ट्राइब्यूनल में अप्लाई कीजिए। बाईस फरवरी तक है और आपने देखा ही होगा कि पीएससी अब इससे ज़्यादा टाइम आपको नहीं देगी, ठीक है। तो all the best, thank you.